ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है housingstandardsinindia. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा एनवायरनमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर का अगला topic, that is housingstandardsinindia. अब एनवायरनमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर में हमने बहुत सारे टॉपिक कर चुके हैं, जैसे वाटर वाले पार्ट में हमने किया था safe water, problem habitation, sources of water, shallow well, deep well के बीच में difference, sanitary well, water pollution, उसके indicators, diseases of water, water borne disease, water based disease, water wash disease, water related disease, purification of water, large scale पे, स्मॉल स्केल पे। लार्ज स्केल की बात की जाए तो हमने स्लो सैंड फिल्टर पढ़ा था, रैपिड सैंड फिल्टर पढ़ा था। स्लो सैंड फिल्टर में हमने वाइटल लेयर पढ़ा था, उसके बाद स्लो और रैपिड के बीच में हमने डिफरेंस देखा था। फिर डिसइंफेक्शन ऑफ वाटर देखा था, उसमें हमने क्लोरिनेशन देखा था, ओजोनेशन देखा था, मेम्ब्रेन प्रोसेस देखा था। हाउस होल्ड या स्मॉल स्केल पे हमने प्योरिफिकेशन ऑफ वाटर देखा था, डिसइंफेक्शन ऑफ वेल देखा था, उसके तहत हमने डबल पॉट मेथड देखा था, हॉरॉक्स अपरेटस देखा था और उसका न्यूमेरिकल भी सॉल्व किया था। उसके बाद वाटर में ही हमने हार्डनेस ऑफ वाटर भी किया था, वाटर क्वालिटी स्टैंडर्ड्स भी देखा था, उसमें हमने रेडियोलॉजिकल एस्पेक्ट, माइक्रोबायोलॉजिकल एस्पेक्ट ये सब देखे थे। फिर हमने वाटर हार्वेस्टिंग पढ़ा था और स्विमिंग पूल सैनिटेशन पढ़ा था। ठीक, तो ये तो हो गया वाटर वाला पार्ट। फिर हमने एयर वाले पार्ट में कंफर्ट जोन पढ़ा था, मैकार्डल्स मैक्सिमम अलाउेबल स्वेट रेट देखा था, एयर टेम्परेचर देखा था, एयर ह्यूमिडिटी देखा था, कूलिंग पावर ऑफ एयर देखा था, एयर पॉल्यूशन, उसके इंडिकेटर्स, मॉनिटरिंग और प्रिवेंशन देखा था, ग्रीन हाउस इफेक्ट और ग्लोबल वार्मिंग भी देखा था। तो ये तो हो गया एयर वाला पार्ट। फिर वेंटिलेशन में हमने वेंटिलेशन क्या होता है, अलग अलग types of ventilation, plenum ventilation, ये सब देखा था। फिर नॉइस में हमने नॉइस पॉल्यूशन या नॉइस देखा था, रेडिएशन हजार्ड्स देखा था और लाइट देखा था। ठीक, तो ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस आपको चैनल की प्लेलिस्ट खोलेंगे तो एनवायरनमेंट एंड हेल्थ वाली प्लेलिस्ट के अंदर ये सारे टॉपिक के वीडियोस उनके नोट्स के साथ आपको मिल जाएंगे। ठीक, तो शुरू करते हैं हमारा आज का topic, that is housingstandardsinindia. अब housing स्टैंडर्ड्स का मतलब क्या है? housing स्टैंडर्ड्स का सीधा सीधा मतलब है कि भैया घर कैसे होने चाहिए, कितने एरिया में बने होने चाहिए, कितनी ब्रिक वॉल कितनी मोटी होनी चाहिए, कितनी ऊंचाई पे होनी चाहिए, कितनी जगह होनी चाहिए, जमीन कैसी होनी चाहिए, ये सब कुछ housingstandardsinindia ये आपको housing के तहत पूछा जाता है। ठीक, तो अब housing स्टैंडर्ड्स ना दो भागों में विभाजित है। पहला urbanhousingstandards, दूसरा ruralhousingstandards. अर्बन यानी कि शहर के मकान की कुछ क्राइटेरियाज और रूरल यानी कि गाँव या ग्रामीण क्षेत्र के मकानों के कुछ क्राइटेरियाज। ठीक, तो सबसे पहले शुरू करते हैं urbanhousingstandards. भाई जो शहर में मकान होते हैं उनके बारे में थोड़ी जानकारी। पहली चीज, साइट कौन सी जगह पे होनी चाहिए? तो भैया ऊँची जगह पे होनी चाहिए, ऐसे नहीं कि नीची जगह पे, नीची जगह पे होगा तो क्या होगा, पानी आनी भर जाएगा, तो ऊँची जगह पे होना चाहिए। सेकंड थिंग, सब सॉइल वाटर, जमीन के नीचे जो पानी होता है ना, वो एटलीस्ट 10 फीट से ज्यादा गहराई पे होना चाहिए। ठीक, मतलब ये अगर आपने घर बनाया है तो यहाँ पे एटलीस्ट 10 फीट नीचे आपको सब सॉइल वाटर या पानी होना चाहिए, वरना क्या होगा, अगर, आ, यहाँ आसपास कहीं 5 फीट 6 फीट पे होगा तो क्या होगा, आपकी नींव ही कमजोर हो जाएगी। इसीलिए एटलीस्ट, वैसे तो काफी नीचे होता है लेकिन एटलीस्ट 10 फीट पे होना चाहिए सब सॉइल वाटर। ठीक, उसके बाद आता है बिल्टअप एरिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अर्बन रूरल में डिफरेंस पूछा जाता है। तो बिल्टअप एरिया होता है two by three of total area, दो तिहाई, यानी कि आपके पास अगर जमीन है तो आप दो तिहाई हिस्से पे बढ़िया आपका घर बनाओगे और एक तिहाई हिस्सा आपको खाली छोड़ना पड़ता है। एक तिहाई हिस्सा खाली छोड़ोगे, अब उसमें गार्डन बना लो, उसमें ओपन स्पेस कर लो, उसमें स्विमिंग पूल डाल दो, व्हाटएवर, मगर दो तिहाई पे आप घर बना सकते हो, एक तिहाई आपको गार्डन या पार्किंग या इन सब के लिए खाली छोड़ना रहता है। तो बिल्टअप एरिया कितना होता है, 2/3 ऑफ टोटल एरिया। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो देखो, आ, ये वाले मकान को देखो आप, तो 2/3 उसका बिल्टअप एरिया है और 1/3 उसका खाली वाला एरिया है। ऐसे ही अगर आप बाजू वाला मकान देखोगे यहाँ पे तो इसमें भी सेम चीज है, 2/3 लगभग बिल्टअप एरिया है जबकि 1/3 खाली एरिया है। ठीक है, तो ये याद रखना, बिल्टअप एरिया 2/3 होना चाहिए टोटल एरिया का शहर में। अब वॉल की बात करें, जो दीवारें होती हैं वो कितनी चौड़ी होनी चाहिए, तो करीब 9 इंच की होनी चाहिए और ईंटों से बनी होनी चाहिए, यानी कि 9 इंच की ब्रिक वॉल। इनफैक्ट अगर आप तो ध्यान दोगे तो एक जो ईंट होती है वो करीब 9 इंच की लंबाई की ही होती है, तो 9 इंच, अ, चौड़ी और ईंटों की दीवारें होनी चाहिए। तो हमने दीवार भी देख लिया। अब होती है छत। छत कितनी ऊंचाई पे होनी चाहिए, तो जमीन से करीब 10 फीट से ज्यादा की ऊंचाई, 10 फीट या उससे ज्यादा की ऊंचाई पे होनी चाहिए, 10 फीट से ज्यादा की ऊंचाई पे। ये क्यों, याद करो हमने क्या पढ़ा था, हमने वेंटिलेशन पिछले टॉपिक से पढ़ा था, उसमें हमने कहा था कि भैया अगर 12 फीट के आसपास वेंट-, अ, हाइट है अगर रूफ की, तब ठीक-ठाक वेंटिलेशन होता है। ठीक है, तो बार 10 फीट या उससे ज्यादा की ऊंचाई होनी चाहिए छत की। उसके बाद आता है फ्लोर एरिया।
फ्लोर एरिया यानी कितना बड़ा कमरा होना चाहिए किसी इंसान के लिए, तो 50 से 100 स्क्वायर फीट पर पर्सन, यानी कि एक इंसान के लिए करीब 50 से 100 स्क्वायर फीट। स्क्वायर फीट यानी कि उस कमरे की लंबाई और चौड़ाई स्क्वायर फीट तो कितनी होनी चाहिए, दोनों मिला के एरिया कितना होना चाहिए, करीब 50 से 100 स्क्वायर फीट एरिया होना चाहिए पर पर्सन के हिसाब से। ये आपसे वाइवा में पूछा जाता है, याद रखना। क्यूबिक स्पेस कितना होना चाहिए, क्यूबिक स्पेस क्या होगा आप, तो वही आ, हम स्क्वायर, हम फ्लोर एरिया में क्या ले रहे थे, फ्लोर एरिया में हम ले रहे थे जमीन का लेंथ और ब्रेथ। क्यूबिक स्पेस में हम हाइट भी लेते हैं, तो लेंथ हो गई कमरे की, ब्रेथ हो गई कमरे की, हाइट हो गई कमरे की, ठीक। तो तीनों मिला के करीब 500 क्यूबिक फीट होना चाहिए। इसको कैसे याद कर सकते हैं, देखो आ, अगर हम बात करें कि एक कमरा करीब कितना, एक इंसान के लिए करीब कितना कमरा काफी होगा, तो लगभग अगर 5 फीट लंबाई है और 10 फीट चौड़ाई है, 5 फीट चौड़ाई है, सॉरी 5 फीट चौड़ाई है, 10 फीट लंबाई है, तो ये एक इंसान के लिए इतना बड़ा कमरा काफी होगा। हाइट की बात करें तो करीब 10 फीट की आप हाइट भी कर दो, ठीक है, तो 5 इंटू दस पचास इंटू दस पाँच सौ, तो 500 क्यूबिक फीट। और अगर सिर्फ फ्लोर स्पेस की बात करें तो 50 स्क्वायर फीट, समझ गए। तो पर पर्सन के हिसाब से कितना होना चाहिए, तो पाँच पचास स्क्वायर फीट फ्लोर एरिया और 500 cubic feet per capita cubic space. ऐसे याद रहेगा। तो ऐसे आप याद कर सकते हो कि भैया पाँच बाई दस का कमरा एक इंसान के लिए काफी है, क्योंकि उसकी हाइट करीब 10 फीट रहेगी, लंबाई करीब 10 फीट रहेगी और चौड़ाई भी करीब 5 फीट रहेगी। तो ऐसे याद कर सकते हो। अब आती है विंडोज। भाई खिड़कियां कितनी बड़ी होनी चाहिए, शहर की बात कर रहे हैं, याद रखना शहर में क्या होता है, बहुत ज्यादा खुला खुला एरिया नहीं होता है आसपास, बहुत ज्यादा पेड़ पौधे उतने नहीं होते हैं। तो यहाँ पे अगर एक कमरा है, जितना भी बड़ा कमरा है, मतलब कि उसका जो जमीन है उस कमरे की जितनी भी बड़ी है, उसका करीब 20% खिड़कियों को उतना बड़ा होना चाहिए, 20%, 20% ऑफ फ्लोर एरिया, समझे। तो अगर फ्लोर एरिया कितना था, अगर हम बोले कि फ्लोर एरिया हमारा 100 स्क्वायर फीट था, ठीक है, तो हमारा जो विंडो एरिया है वो कितनी होनी चाहिए? विंडो करीब करीब आपको ट्वेंटी स्क्वायर फुट के आसपास की होनी चाहिए। उसके लिए आप क्या करो, उसके लिए आप दो खिड़कियां, तीन खिड़कियां खोल दो, ऐसे नहीं बड़ी बड़ी खिड़की कर दो, दो तीन चार खिड़कियां लगा सकते हो कमरे में। तो विंडोज की बात करें अगर, तो विंडोज कितना होना चाहिए फ्लोर एरिया के? करीब बीस प्रतिशत फ्लोर एरिया की विंडोज होनी चाहिए। समझ गए? इसको कैसे याद कर सकते हो? देखो अगर हम बोले कि सौ स्क्वायर फीट का एक कमरा है, यानी कि उसकी लेंथ और ब्रेथ मिला लें तो करीब सौ स्क्वायर फीट आपको आ रही है, यानी दस बाय दस का आपका कमरा है। ठीक है, अब इसमें खिड़कियां कितनी होनी चाहिए? इसने कहा कि करीब ट्वेंटी फीट की खिड़कियां तो होनी चाहिए। ठीक है, तो ट्वेंटी फीट की खिड़कियां ट्वेंटी स्क्वायर फीट की, यानी कि हमने दो बाय पांच की दो खिड़कियां अगर हम कर दें, ठीक है, तो ऐसे आप कर सकते हो कि भैया दो बाय पांच की खिड़कियां कर दोगे तो यहाँ दस फीट की एक खिड़की हो गई, दस फीट की एक खिड़की हो गई और टोटल बीस फीट की दो खिड़कियां हो गई, जो कि करीब ट्वेंटी परसेंट है फ्लोर एरिया के। समझ गए कि फिर से समझाऊं? आपके पास एक दस बाय दस का कमरा है जिसका फ्लोर एरिया कितना है? करीब सौ स्क्वायर फीट। ठीक है, अब इसमें अगर आपको खिड़की बनानी है तो कितनी बड़ी बड़ी खिड़की बनाओगे? पांच बाय दो की। पांच बाय दो यानी कि आप पांच फीट की लंबाई कर दो, दो फीट की चौड़ाई कर दो, ऐसी एक खिड़की, ऐसी दो खिड़की, तो एक खिड़की दस फीट की हो गई, दूसरी खिड़की का भी एरिया दस स्क्वायर फीट हो गया, तो यानी कि टोटल एरिया बीस स्क्वायर फीट हो गया, जो कि करीब बीस प्रतिशत हो गया आपके कमरे का, मतलब फ्लोर एरिया का। समझ गए? तो ये कहना चाहता है यहाँ पे। कई बार बोल देते हैं सर खिड़की तो दीवार पे होती है, जमीन से काहे को कंपेयर कर रहे हो? दादा जमीन पे खिड़की नहीं बनानी है आपको, कोई जासूसी सुरंग नहीं बनानी, गुप्त दरवाजा नहीं बनाना है। यहाँ पे खिड़की की ही बात हो रही है और खिड़की का साइज कितना होना चाहिए ये बोलना चाह रहे हैं। समझ गए? अब एक और चीज खिड़की में, खिड़की की हाइट, हाइट मतलब कहाँ से शुरू होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल ये आपके कमरे की दीवार है, तो जमीन से करीब तीन फीट ऊपर आपकी खिड़की की शुरुआत होती है। एक्चुअली इसको वेंटिलेशन वगैरह से भी देखा जाता है, तो वेंटिलेशन प्रॉपर आएगा, लाइट प्रॉपर आएगी, इसलिए नीचे से नहीं, थोड़ा ऊपर से, लेकिन बहुत ऊपर से नहीं शुरू करना है कि आपने पता चला छह फीट ऊपर से, वो तो भैया वेंटिलेशन हो गया, खिड़की थोड़ी हुई। तो करीब तीन फीट ऊपर से आपको खिड़की शुरू करनी है, उससे ज्यादा नहीं। ठीक, तो फिर से समझा रहा हूं, कितनी ऊंचाई से आपको खिड़की की शुरुआत करनी है, जमीन से करीब तीन फीट ऊपर आपको खिड़की की शुरुआत करनी है। ठीक है, उससे ज्यादा नहीं करनी, उससे ज्यादा करोगे तो वेंटिलेशन भी ऐसा हो जाएगा, फिर खिड़की खिड़की नहीं, वेंटिलेशन ज्यादा लगेगा। इनफैक्ट आप बोलोगे कि सर फिर तो फ्रेंच विंडो होती है, फ्रेंच विंडो तो जमीन से शुरुआत हो जाती है, तो दादा ठीक है ना, कर दो ना शुरू। यहाँ क्या बोला है, not more than ten feet ना थ्री फीट। भैया थ्री फीट के नीचे से भी खिड़की की शुरुआत कर सकते हो, लेकिन ज्यादा ऊपर से शुरुआत नहीं करनी है। ठीक है, तो जमीन के करीब तीन फीट ऊपर से। इनफैक्ट आप यहाँ पे देखो तो ये आपको खिड़की दिख रही है, ये करीब तीन फीट जमीन से ऊपर, यहाँ पे भी खिड़की दिख रही है करीब तीन फीट ऊपर। ठीक है, इनफैक्ट यहाँ पे आपको फ्रेंच विंडोज दिख रही है जो जमीन से शुरुआत होती है। तो तीन फीट से ज्यादा ऊपर से शुरुआत नहीं करनी है खिड़की की। ठीक, तो ये हो गया आपका विंडोज। अब विंडो एरिया आपने कह दिया था कि भैया करीब बीस परसेंट होना चाहिए। अगर डोर और विंडो दोनों को मिला ले तो कितना होना चाहिए, करीब चालीस प्रतिशत होना चाहिए फ्लोर स्पेस का। तो डोर और विंडो दोनों को मिला लें तो करीब चालीस प्रतिशत फ्लोर एरिया का होना चाहिए। समझ गए? तो ऐसे आप याद कर सकते हो कि विंडो ट्वेंटी परसेंट, डोर, डोर तो दो है तो विंडो के डबल कर दो, दैट इज फोर्टी परसेंट, दो। अब इंपॉर्टेंट चीज आई, that is day light factor कितना होना चाहिए। डे लाइट फैक्टर हमने किसमें पढ़ा था? डे लाइट फैक्टर हमने लाइट वाले वीडियो में पढ़ा है, इसके पहले हमने अपलोड किया था। तो आप जाके चैनल की प्लेलिस्ट खोलोगे, एनवायरनमेंट एंड हेल्थ वाली प्लेलिस्ट में आप लाइट वाला वीडियो खोलोगे तो उसमें आपको डे लाइट फैक्टर मिल जाएगा। डे लाइट फैक्टर का फॉर्मूला क्या होता था? डे लाइट फैक्टर का फॉर्मूला होता था इंस्टेंटेनियस इल्यूमिनेशन कितना है इंडोर में और divided by simultaneous illumination outdoor into hundred, मतलब कि उस वक्त अंदर कितनी रोशनी है और उसी वक्त बाहर कितनी रोशनी है। That was our day light factor. तो वो कितना होना चाहिए? एक से ज्यादा होना चाहिए half of the floor area के। समझे? मतलब मान लो कि यहाँ पे खिड़की है तो जो रोशनी आ रही है बाहर से, तो करीब आधा जो आपका पूरा का पूरा कमरे की लंबाई है उसका आधा एरिया तो बहुत अच्छे से कवर कर रही हो। ठीक है, तो डे लाइट फैक्टर कितना होना चाहिए? One percent of half of the floor area. ठीक है, तो day light factor more than one percent तो होना चाहिए, इतना याद रखना। किचन के बारे में अगर बात करें तो किचन पहली चीज तो अलग होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि वहीं आप खाना भी बना रहे हो, वहीं खाना खा रहे हो, वहीं सो रहे हो।
सेपरेट किचन होना चाहिए। सेकंड चीज इज इम्परवियस फ्लोर होना चाहिए। इम्परवियस यानी कि भाई नीचे से जमीन पूरी पक्की होनी चाहिए। पक्की जमीन होगी तो क्या होगा भाई, देखो चूहे हुए छेद करके बाहर अंदर नहीं आ जाएंगे, कीड़े मकोड़े छेद करके चींटियां वगैरह कुछ भी किचन के अंदर नहीं आ पाएंगे अगर इम्परवियस फ्लोर होगा, यानी कि पक्की जमीन या पक्का फ्लोर होगा किचन का। तो उसके अलावा प्रॉपर वाटर सप्लाई होनी चाहिए किचन में, साफ पानी की सप्लाई होनी चाहिए। भैया हमको खाना बनाना है, सब्जियां धोनी है, बर्तन वगैरह भी धोने हैं, तो क्लियर वाटर सप्लाई होनी चाहिए, प्लस ड्रेनेज सुविधा भी होनी चाहिए किचन में। ठीक, तो ये हो गए आपके किचन के कुछ पॉइंट्स कि भैया सेपरेट किचन, अलग किचन होना चाहिए और इम्परवियस फ्लोर होना चाहिए यानी कि पक्की जमीन होनी चाहिए और पानी की सप्लाई होनी चाहिए और प्रॉपर ड्रेनेज अवेलेबल होना चाहिए किचन में। तो ये हो गया आपका किचन। उसके बाद शहरी घर की सबसे इंपॉर्टेंट चीज की भैया सैनिटरी प्राइवी होनी चाहिए। प्राइवी यानी कि टॉयलेट्स वगैरह घर में होने चाहिए, वो भी सैनिटरी। तो सैनिटरी लैट्रिन्स वगैरह होनी चाहिए जिसमें वाटर सील वगैरह होती है। तो सैनिटरी प्राइवी हर घर में होनी जरूरी है। इनफैक्ट स्वच्छ भारत अभियान के तहत तो अब बना ही रहे हैं। ठीक, तो ये हो गए आपके urbanhousingstandards. तो हमने क्या क्या देखा, पहली चीज कहाँ होनी चाहिए, दूसरा बिल्टअप एरिया कितना, तो दीवारें कितनी चौड़ी, छत कितनी ऊंचाई पे, फ्लोर एरिया कितना और क्यूबिक स्पेस कितना, और खिड़कियां कितनी हाइट से शुरू होनी चाहिए और कितनी बड़ी होनी चाहिए, डोर्स और विंडोज मिला के कितने बड़े होने चाहिए, डे लाइट फैक्टर कितना होना चाहिए, किचन की कुछ चीजें और सैनिटरी प्राइवेसी सब जगह होनी चाहिए। तो ये तो हो गए आपके urbanhousingstandards या शहर के घर जो होते हैं। उसके बाद आता है गांव के घर जो होते हैं। अब देखो गांव के घर ना, गांव में क्या बहुत खुला एरिया होता है, तो बड़े-बड़े खुले एरिया होते हैं, बड़ी-बड़ी दीवारें होती हैं और खुला एरिया, आंगन भी होता है, बाहर चबूतरा भी होता है, खेत होते हैं, बहुत ज्यादा एरिया होता है। तो इसमें हमको बिल्टअप एरिया की अगर हम बात करें तो बस one third of total area चाहिए हमको। यहाँ पे देखो वन थर्ड है, ये जो घर है देखो बाहर भी चारों तरफ जगह है। इनफैक्ट गांव के घरों में तुमने देखा भी होगा घर के अंदर भी आंगन होता है। तो अगर तुम बिल्टअप एरिया देखोगे तो करीब वन थर्ड है और टू थर्ड एरिया जो है वो करीब खुला हुआ है, समझे। तो गांव में ये होता है, खुला खुला स्पेस है, बहुत सारी जमीन है आपके पास, तो वन थर्ड पे घर बना लो, टू थर्ड खुला रहने दो, तो बिल्टअप एरिया वन थर्ड होता है। इनफैक्ट एक और चीज है कि एटलीस्ट दो लिविंग रूम तो होने ही चाहिए। housingstandards के हिसाब से ग्रामीण क्षेत्र में अगर घर है तो एटलीस्ट दो लिविंग रूम तो होनी चाहिए।
फिर किचन तो यार देखो सेम है, किचन की बात करें अगर हम तो वही सेपरेट किचन चाहिए, पेव्ड प्लेटफॉर्म चाहिए, यानी कि ज़मीन पक्की चाहिए आपको, किचन अलग होना चाहिए, उसी जगह पे किचन उसी जगह पे खाना, ये सब नहीं होना चाहिए। विंडो एरिया बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे विंडो एरिया कितना होना चाहिए, ten percent of the floor area, ठीक है। जबकि हमने जो अर्बन था वहां कितना देखा था, twenty percent of the floor area. तो ये टेन परसेंट क्यों है, क्योंकि भैया जो अर्बन है या शहरी क्षेत्र है वहां ज्यादा खुली खुली जगह है ही नहीं। यहाँ तो आपके पास बहुत सारी खुली जगह है, आपके पास खुला आंगन है, चारों तरफ खुले मक्का खुली जगह है, आसपास खेत है, तो खिड़की थोड़ी छोटी भी होगी तो चल जाएगी, इसलिए ten percent of the floor area. जबकि अर्बन में कितनी थी, ट्वेंटी परसेंट थी अर्बन में, twenty percent of the floor area थी। और बिल्टअप एरिया जो यहाँ पे वन थर्ड है, अर्बन में कितना था, टू थर्ड था। तो ये डिफरेंस दोनों याद रखना कि बिल्टअप एरिया वन थर्ड क्यों गांव में, क्योंकि खुली जगह बहुत है, बीच में भी आंगन बना दो, शहर में आपके पास ज्यादा जगह नहीं है इसलिए टू थर्ड में बनाना है। खिड़की, खिड़की आप गांव में छोटी भी बना सकते हो क्योंकि चारों तरफ पूरा खुला हुआ है, जबकि शहर में आपको बीस परसेंट फ्लोर एरिया की बनानी पड़ेगी क्योंकि आसपास खुला वातावरण है ही नहीं, आसपास भी बिल्डिंगें होंगी, मकान होंगे, इसलिए खिड़की बड़ी रखनी है। समझ गए? तो ऐसे याद कर सकते हो। अब यहाँ पे कुछ अलग चीजें भी आएंगी, जैसे कि सैनिटरी वेल या ट्यूब वेल, यानी कि पानी का स्रोत या सोर्स ऑफ वाटर आपको कितनी दूरी पे होना चाहिए, विद इन हाफ अ माइल आपको होना चाहिए, ठीक है। Half a mile is approximately point eight kilometre, तो करीब हाफ अ माइल या पॉइंट एट किलोमीटर की दूरी पे तो आपको होना चाहिए एक आपका जो घर, वो सैनिटरी वेल है, ठीक। देखो आ, अगर हम बात कर, सॉरी पॉइंट एट किलोमीटर नहीं होगा, आ, वन एक माइल जो होता है करीब वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर होता है, तो हाँ सही बोला था मैंने, सॉरी पॉइंट फाइव माइल जो होगा वो करीब पॉइंट एट किलोमीटर होगा, थोड़ा कंफ्यूज हो गए थे। ओके, तो सैनिटरी वेल या ट्यूबवेल कितना होना चाहिए? सैनिटरी वेल या ट्यूबवेल आपको करीब आधे मील की दूरी पे होना चाहिए या पॉइंट एट किलोमीटर्स की दूरी पे होना चाहिए, उससे ज्यादा दूर नहीं होना चाहिए। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, that is cattle shed. Cattle shed का मतलब है, देखो शहर में उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, गांव में क्यों? क्योंकि गांव में ज्यादातर घरों में गाय वगैरह, बकरियां वगैरह, भैंस वगैरह पालते हैं, तो इनको घर के अंदर नहीं रखना है, इनका बाड़ा जो होता है वो घर के बाहर बनाना है। कितनी दूरी पे बनाना है? करीब पच्चीस फीट घर से दूर होना चाहिए गाय, बकरियों, भैंसों को रखने की जगह। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे भी आप देखो तो ये आपका घर है और इससे करीब दूरी पे आपको बाड़ा दिख रहा है, दिख रहा है, ये आपका घर है और यहाँ करीब 20 फीट दूरी पे आपको, 20 से 25 फीट दूरी पे आपको गाय वगैरह बकरियाँ वगैरह रखने की जगह दिख रही है, दिख रही है, ये आपकी गाय वगैरह बकरियाँ वगैरह रखने की जगह है। ठीक, तो कैटल शेड कितनी दूर पे होना चाहिए? कैटल शेड करीब 25 फीट दूरी पे होना चाहिए, याद रहेगा। तो यहाँ पे कुछ वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज, पहली चीज बिल्टअप एरिया कितना, 1/3, विंडो एरिया कितना, 10%, कितनी दूरी पे आपको source of water sanitary well या ट्यूबवेल होना चाहिए, करीब within half a mile, half mile से ज्यादा नहीं या 0.8 किलोमीटर से ज्यादा नहीं, और जानवर रखने की जगह घर से करीब 25 फीट की दूरी पे। ठीक, तो ये हो गया आपके रूरल housingstandards. अब एक शब्द याद रखना, ruralhousingstandards पढ़ रहे हो तो दैट इज इंदिरा आवास योजना। इंदिरा आवास योजना के तहत गाँव में घर वगैरह बना के दिए हैं सरकार की तरफ से रूरल housing को एड्रेस करने के लिए। तो ये आप इस तरह से इंदिरा आवास योजना चालू की गई है सरकार के द्वारा। ठीक, तो इंदिरा आवास योजना के तहत गाँव में घर बना के दिए जा रहे हैं गरीब परिवारों को। वहीं एक और शब्द याद रखना, नेशनल रूरल housing सर्विसेज। अब याद रखना, नेशनल रूरल housing सर्विसेज आपको घर वगैरह बना के नहीं दे रहे हैं, ये, अ, मरम्मत वगैरह करने में और दूसरी सर्विसेज के लिए इस्तेमाल होते हैं। जो घर वगैरह बना के दे रहे हैं वो कौन है? इंदिरा आवास योजना। तो इंदिरा आवास योजना के तहत एक घर बना के दे रहे हैं और उसमें एक स्मोकलेस चूल्हा किचन के साथ आपको मिलता है। समझ गए? तो ये हो गए आपके ruralhousingstandards. ठीक, तो इतनी चीजें आपको housingstandards में याद होनी चाहिए। अगर मैं बात करूँ सवाल की, तो थ्योरी में आपको housing पे अलग से क्वेश्चन आ जाता है, शॉर्ट नोट, तो ये पता होना चाहिए। अगर मैं बात करूँ वाइवा की, तो भैया आ, आपको ना फैमिली विजिट कराई जाती है। तो फैमिली विजिट में आपको आ, फैमिली केस दिया जाता है, वहां पे housing बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो housing पे जब वाइवा जाता है तब ये सब चीजें पूछी जाती है। वाइवा की बात करूं तो अर्बन में बिल्टअप एरिया कितना होना चाहिए, फ्लोर स्पेस कितना होना चाहिए, क्यूबिक फीट कितनी होनी चाहिए और डे लाइट फैक्टर कितना होना चाहिए, ये चीज वाइवा में पूछी जाती है। ठीक, रूरल की बात करूं तो फिर वही बिल्टअप एरिया कितना होना चाहिए, उसके अलावा आपको कितनी दूरी पे जानवर रखने की जगह, कितनी दूरी पे सैनिटरी वेल, ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लस इंदिरा आवास योजना, ये भी वाइवा में पूछ लिया जाता है। ठीक, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और स्लाइड में, वो सभी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू मेरे को फ्लोर स्पेस पे मिला था कि शहरी क्षेत्र जो होता है उसमें फ्लोर स्पेस पर इंसान के लिए कितना होना चाहिए। एक एमसीक्यू मेरे को मिला था विंडोज पे कितनी होनी चाहिए शहर में, तो 20% या 1/5। हाइट कितनी हाइट से ज्यादा पे नहीं, तो 3 फीट से ज्यादा पे नहीं। डे लाइट फैक्टर पे भी मेरे को एमसीक्यू मिला था और सैनिटरी प्राइवेसी हर घर में होनी चाहिए, इस पे भी एमसीक्यू मेरे को मिला था। रूरल की बात करूं तो रूरल में एक एमसीक्यू मेरे को मिला था कि भैया एटलीस्ट 2 लिविंग रूम होने चाहिए। इंदिरा आवास योजना पे एमसीक्यू आपको आया हुआ है और नेशनल रूरल housing बनाते नहीं है, सुधारते हैं, इस पे आया था। एक एमसीक्यू आपको इंदिरा आवास योजना के लोगों पे भी आ सकता है, तो ये इमेज को आप याद रखना, ठीक। तो इतनी चीजें हैं जो आपको housing या फिर कहना चाहिए housingstandardsinindia में पता ही होनी चाहिए। Thank you.